आपका स्वागत है और आज मैं सिखाऊंगी केले की चट्नी राजस्तान में केले की चट्नी बहुत बनाई जाती है केले जब नरम हो जाते हैं या बच जाते हैं तो इससे हम आज केले की चट्नी बनाएंगे ये आपके और आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगी केले की चत्मी के लिए हम सबसे पहले हम केले लेंगे यह थोड़े नरम है फिर हम इसको लेकर फिर हम इसको छील लेंगे और फिर हम इसको छील लेंगे और नरम है तो हम उस स्पेस को इसको हटा देंगे फिर हम इसको बॉल में ऐसे काट लेंगे और इसको काट लेंगे फिर ह पृँसरा लेंगे पर शील फोड़े नरम केलो नες कि यह के थोड़े नरम केलो से ही चटनी बनती है हम जले हो जाता है जब चे नरम केले देखके नहीं कृते तो हम इस तरह से सनी बना लेते हैं और चापनी बहुत ही स्वार्दिश्ट बनती है इसे हरो आघ 1971 पराठी के साथ लॉटी न पराठे के साथ, भी खा सकते हैं helemaal कि कैसे मादूआ गडवा पाठ निकाल देंगे और और साफ साफ पाठ कर एक काट लिए और इसको हम गोलाई में काट लेंगे ऺड़े की चैटनी की सामगरी इसके लिए हम सबसे पहले मिर्ची लेंगे आधी चमम दो चम्मच चीनी लेगे और एक बाउल पानी और दो चम्मच सुखा धनिया यह बहुत जरूर जरूरी सामक दिये तेले की चटनी के लिए हम सबसे पहले आदी चम्मच नमक डालेंगे हूं भी में किषी लाल मिच ठाल देंगे हम फिर इसमे चाट मसाला डाल देगे आदर चम्मच भरा धनिया या उते भी ले सकते हैं पर मीचनी के लिए हम इसमें बुखा धनिया डाल देंगे दो चम्मच यह ब्याजर यह बहुत्य चटनी दालेंगे दो चम्मच चीनी अपने स्वाधनसा डाल सकते हो यदि ज्यादा मिठा खाना हो तो ज्यादा डाल सकते हो फिर बाद में हम इसमें एक बाउल हम पानी डाल देंगे और फिर हम इसको हिला लेंगे चीनी जब तक ना गल जाए तब तक हम इसमें हिलाते रहेंगे और चीनी गल जाएगी तब ही हमारी तयार है चीनी मिला दी है और मैंने इसमें 2 चम्मच चीनी और एड़ कर दी है क्योंकि मुझे कम लगी इसमें और यदि आप मीठा खाता है जादा तो आप इसमें 2 चम्मच और एड़ कर सकते हैं अपने स्वादमसार और इस तरह से अब हमारी चट्मी तयार है यह किसी भी पलाठे य कैसी बनी यह आप हमें कमेंट शेक्शन में बताईए आप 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 आप